नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे शुगर अगर आपके शरीर में हो गया है तो कौन-कौन से लक्षण दिखते हैं और शुगर में क्या खाएं। आप जो है इस वीडियो को लास्ट तक देखें, आपको इस चैनल पर रोजाना हेल्थ टिप्स संबंधी जानकारियाँ मिलेगी। आप सभी अच्छी तरह से जानते हैं कि हमारा खान पान ऐसा हो गया है जिससे खून में शुगर लेवल बढ़ने की ज़्यादा आशंका है, किसी के लिए भी खतरनाक हो सकता है। अपने शुगर लेवल को कंट्रोल में रखने की ज़रूरत है। बढ़े हुए शुगर को पहचानने के लक्षण: बार बार पेशाब आना। शुगर के मरीजों को बार बार पेशाब आता है। पानी पीने पर भी यूरिन की मात्रा कम हो सकती है, लेकिन आपको बाथरूम जाना कम नहीं हो सकता है। शुगर के मरीजों को आमतौर पर रात के समय बार बार यूरिन के लिए जाना पड़ता है। अगर आप कम पानी पीते हैं तो आपके शरीर में डिहाइड्रेशन हो सकता है। ऐसे में आपको पानी भी खूब पीना चाहिए। प्यास ज़्यादा लगना। अगर शरीर में शुगर की मात्रा बढ़ जाती है तो आपको बार बार प्यास लग सकती है। ऐसे में आप ज़्यादा पानी पीते हैं और अपने हार्ट और किडनी पर बुरा असर हो सकता है, क्योंकि सीमित या ज़रूरत से हिसाब से ज़्यादा पानी आपके लिए सही है, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा पानी भी स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है। ज़्यादा पानी पीने पर किडनी को उतना ही अधिक मात्रा में इसे फिल्टर करना पड़ता है, इससे आपकी किडनी पर भी असर पड़ सकता है। कमजोरी महसूस होना। अगर आपको बिना किसी वजह से कमजोरी महसूस हो रही है तो यह संकेत शरीर में शुगर की मात्रा बढ़ने का हो सकता है। इससे हाथ पैरों में सुन्नता भी हो सकती है। अगर कमजोरी काफ़ी समय तक महसूस हो तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से मिलना की सलाह दी जाती है। आंखें कमज़ोर होना। अगर आपकी नज़र कमज़ोर हो रही है तो यह शरीर में ब्लड शुगर लेवल के बढ़ने का संकेत हो सकता है। daibetes का असर नज़र पर भी होता है, इसलिए व्यक्ति की नज़रें कमज़ोर होने लगती है। अगर आपका नंबर गड़बड़ा रहा है तो आंखों की जांच के साथ ही एक बार ब्लड शुगर लेवल भी ज़रूर चेक करवा लें। ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए खाएं ये चीज़ें। शरीर में ब्लड शुगर की मात्रा को कंट्रोल करने के लिए आप दालचीनी का सेवन कर सकते हैं। बादाम का सेवन कर हाई ब्लड शुगर लेवल को संतुलित किया जा सकता है। अपनी डाइट में लहसुन को शामिल करने से भी फायदा हो सकता है। ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए खाएं अखरोट। ब्लड शुगर लेवल को ख़त्म करने के लिए जड़ से आपको करेले का जूस पीना है और करेले की सब्जी खाना है। सुबह खाली पेट आप मेथी के दानों का सेवन करें।